दोस्तों, मैं हाजिर हूँ आपके लिए एक और चटपटा और मसालेदार नाश्ता की रेसिपी लेकर। इसे बनाना भी बहुत ही आसान है और ये खाने में स्वादिष्ट लगता है। आप इसे एक बार बनाकर खाओगे तो आप शायद ही पिज़्ज़ा और बर्गर मंगाकर खाओगे। आप पिज़्ज़ा बर्गर की याद भी नहीं आएगी और इसे बनाना बिल्कुल ही आसान है। मैं आपको हर वीडियो में बिल्कुल आसान तरीके आपको बताता हूँ नाश्ता बनाने के। इसे आप बच्चों के tiffin बॉक्स में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और सुबह के ब्रेकफास्ट में भी आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए इसे बनाते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने सबसे पहले एक कटोरी गर्म पानी लिया है, उसमें हमने आधा चम्मच चीनी डाला है और एक चम्मच भरकर ड्राई ईस्ट पाउडर का इस्तेमाल किया है। दोस्तों, आपके पास अगर ये ड्राई ईस्ट पाउडर उपलब्ध नहीं है तो आप बेकिंग पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसे स्किप भी कर सकते हैं। बेकिंग पाउडर आपको डालना बहुत ही ज़रूरी होता है। आप या तो वो वाला यूज कीजिए या फिर आप ये ड्राई ईस्ट पाउडर इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिए और 10 मिनट के लिए साइड में रख दीजिए। अब इसके बाद में हम लेंगे एक बाउल और बाउल में हमने डाला है एक कटोरी भरकर सूजी। दोस्तों, ये छोटी वाली कटोरी है तो आप उस हिसाब से मेज़रमेंट कर लीजिए। अब इसी अनुसार इसी अनुपात में हम डालते हैं आधा कटोरी यहाँ पर गेहूं के आटे का इस्तेमाल हमने किया है। दोस्तों, आप चाहो तो गेहूं का आटा स्किप भी कर सकते हो, लेकिन हम healthy nashta बनाकर रेडी करते हैं और टेस्ट के लिए हमने यहाँ पर गेहूं का आटा इस्तेमाल किया है। अब दो बड़े चम्मच हमने यहाँ पर मैदा का भी इस्तेमाल किया है। चाहो तो आप गेहूं के आटे और सूजी से इसे तैयार कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा मैदा डालेंगे तो और भी स्वाद इसका बढ़ जाएगा। अब स्वाद अनुसार आप डाल दीजिए इसमें नमक, और नमक डालने के बाद में कुछ चटपटा बनाने के लिए हमने यहाँ पर मिर्ची पाउ मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया है। तो मिर्च पाउडर आपको बहुत कम डालना है, ज़्यादा नहीं डालना है। बच्चों के लिए बना रहे हो तो बहुत ही कम डाल डालना है। इसके बाद में हमने यहाँ पर धनिया पाउडर का इस्तेमाल किया है और इसे और भी टेस्टी और शानदार बनाने के लिए हमने चाट मसाले का इस्तेमाल किया है। अब इन सबको आपस में मिक्स करके अब वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइबर ज़रूर से ज़रूर करें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। मैं आपके लिए आसान nashta recipe उपलब्ध करवाता रहता हूं। अभी इनको अच्छी तरह से मिक्स करके बैटर तैयार कर लेंगे और इसके बाद में आपको ये एक गोल बर्तन लेना है, थाली या कुछ ऐसा बर्तन लीजिए जो गोल और हमारा जो बैटर बनाकर तैयार किया था उसको इस बैटर में डाल देना। लेकिन ध्यान रखिए कि आपको कुकिंग ऑयल से इसे पहले ग्रीस कर लेना ताकि हमारा बैटर जब पक स्टीम होकर तैयार हो तो ये आसानी से अलग हो सके। इसलिए हमने यहाँ पर कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल किया है। अब एक कढ़ाई लीजिए, उसमें स्टैंड रखिए, आप या कटोरी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी डालिए और इसको रख दीजिए। ये चार से पाँच मिनट में स्टीम हो जाएगा। दोस्तों, ये प्रोसेस करना इसलिए ज़रूरी होता है क्योंकि हम इसे अगर फ्राई करेंगे तो फिर healthy nashta होगा ही नहीं ये। तो इस वजह से हम इसको स्टीम कर रहे हैं। अब स्टीम कर, करते समय आप इस पर थोड़ा सा नम मिर्च पाउडर और डाल दीजिए तो हमारा नाश्ता बहुत ही गजब बनकर रेडी होगा। अब इसे ढक दीजिए और चार से पाँच मिनट के बाद में इसे चेक करके देखिए कि हमारा नाश्ता स्टीम हो चुका है। ये देखिए आपके सामने चार से पाँच मिनट का समय लगा और ये हमारा नाश्ता स्टीम हो चुका है। अब इसे अलग बर्तन में ट्रांसफ़र कर लीजिए। देखिए आपके सामने बिल्कुल लग रहा है ना, पिज्ज़ा बर्गर भी फैल हो जाएगा। एक बार ये ज़रूर ट्राई करिए। अब इसे दूसरे बर्तन में हम ट्रांसफ़र कर लेंगे और ट्रांसफ़र करने के बाद में हम इसे पिज्ज़ा वाले शेप में काट लीजिएगा। जब हम पिज्ज़ा मंगाते हैं वो कटा हुआ आता है ना, उस साइज़ में इसे काट लीजिए या आप कोई सी भी साइज़ में इसे काट सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आप पिज्ज़ा साइज़ में इसे काटें। ये देखिए आपके सामने बिल्कुल शानदार परफेक्ट नाश्ता बनकर रेडी हो चुका है। इसे एक बार ज़रूर से ज़रूर आप ट्राई कीजिए। अब इसके बाद में आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन हम इसे और क्रंची बनाने के लिए दो चम्मच हमने कुकिंग ऑयल का इस्तेमाल किया और एक पैन रखी है और उसमें इसे दो से तीन मिनट आराम से सेक लेंगे। दोस्तों, सिकने के बाद में जो क्रंच आता है ना, इसमें बहुत ही लाजवाब लगता है। आप एक बार इसे ज़रूर से ज़रूर ट्राई करिए। अब इसे दो से तीन मिनट में ये सिक कर रेडी हो जाएगा। जब एक मिनट बाद में ये नीचे की तरफ़ से सिक जाए तो दूसरी साइड आप इसे पलट देना। लेकिन यहाँ पर दोस्तों ध्यान रखना है कि आपको गैस की जो फ्लेम है बिल्कुल मीडियम रखनी है, आपको हाई फ्लेम पर बिल्कुल नहीं सेकना है। लो से मीडियम ही रखिएगा, हाई फ्लेम बिल्कुल मत रखिएगा रखिएगा, क्योंकि आप लो मीडियम भी इसे एक से दो मिनट में, दो मिनट में सिक कर तैयार हो जाता है, ज़्यादा समय नहीं लगता है। अब आप इसे हमने पलट दिया है और इसे सिक कर तैयार कर लेंगे। इसके बाद में जो हमारा नाश्ता बनकर रेडी होगा ना, आप ज़रूर से ज़रूर इस्तेमाल कीजिए। बहुत ही अच्छा और शानदार नाश्ता बनकर रेडी होता है। इसे मैंने हफ़्ते में कम से कम तीन दिन में बनाकर रेडी करता हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइबर कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुँच सके। मैं आपके लिए ऐसी अलग अलग और नई नई रेसिपी लेकर आता रहता हूँ। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा।